नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
हाई कोर्ट ने रद्द की 2021 नियोजन नीति, दसवीं बारहवीं Jharkhand से पास की बाध्यता खत्म। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग नियुक्ति नियमावली को चुनौती देने को लेकर दायर याचिका पर Jharkhand हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है। हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन एवं न्यायाधीश सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने सभी पक्षों की ओर से बहस और दलीलें सुनने के बाद नियोजन नीति पर अपना फैसला सुरक्षित रखा था। अदालत ने अपना फैसला सुनाते हुए राज्य सरकार द्वारा वर्ष 2021 में पारित नियोजन नीति को रद्द कर दिया है। इसके साथ ही रमेश हंसदा की ओर से दाखिल याचिका को अदालत ने स्वीकार कर लिया। Jharkhand हाई कोर्ट के तीन न्यायाधीशों की बृहद पीठ ने यह फैसला सुनाया है। बता दें, हाई कोर्ट के आदेश के बाद अब वैसे अभ्यर्थी भी जेएसएससी और जेपीएससी द्वारा ली जाने वाली नियुक्ति प्रतियोगिता में शामिल हो सकते हैं, जिन्होंने Jharkhand के बाहर दसवीं और बारहवीं की पढ़ाई की है। गौरतलब है कि रमेश हांसदा एवं अन्य ने Jharkhand हाई कोर्ट में याचिका दाखिल कर राज्य सरकार द्वारा जेएसएससी नियमावली में किए गए संशोधन को गलत बताया गया। Jharkhand के पारा शिक्षकों को बड़ा झटका, याचिका खारिज। Jharkhand हाई कोर्ट ने टेट पास पारा शिक्षकों के समायोजन से जुड़े मामले पर शुक्रवार को अपना फैसला सुना दिया है। हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए पारा शिक्षकों की याचिका खारिज कर दी। हाई कोर्ट के इस फैसले से पारा शिक्षकों को बड़ा झटका लगा है। दोनों पक्षों की ओर से सुनवाई पूरी होने के बाद पहले अदालत ने इस मामले में अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। Jharkhand हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन और न्यायाधीश सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने इस पूरे मामले की सुनवाई की। प्रार्थी सुनील कुमार यादव एवं अन्य के द्वारा करीब 111 याचिकाएं पारा शिक्षकों के सहायक शिक्षक के रूप में वेतन और नियमितीकरण के मामले में हाई कोर्ट में दाखिल की गई है। याचिका में कहा गया है कि पारा शिक्षक पंद्रह वर्ष से अधिक समय से काम कर रहे हैं, वे शिक्षक पद की अर्हता भी पूरी करते हैं। याचिका में मुख्य मांग यह की गई है कि राज्य सरकार उनकी सेवा अस्थायी करे और उन्हें सहायक शिक्षक के पद पर समायोजित करे। अब अदालत इस मामले में क्या फैसला सुनाता है, यह देखना काफ़ी महत्वपूर्ण है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पहुंचे देवघर, भोले बाबा के मंदिर में 15 मिनट बिताया समय। खतियानी जोहार यात्रा के तहत मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपने दो दिवसीय दौरे के तहत गुरुवार की देर रात देवघर पहुंचे। शुक्रवार सुबह उन्होंने सबसे पहले बाबा भोले के दरबार में माथा टेका। बाबा मंदिर में वह करीब पंद्रह मिनट तक रहे। मंदिर पहुंचने पर सबसे पहले उन्हें बाबा मंदिर के मंझला खान में उनके पुरोहित मार्कंडेय मठपति द्वारा संकल्प कराया गया। उसके बाद वह सीधे बाबा का दर्शन करने पहुंचे। बाबा दरबार से बाहर निकलने के बाद प्रशासनिक भवन के पास कुछ क्षण के लिए वह रुके और वहां उपायुक्त ने उन्हें बाबा भोले की एक प्रतिमा चिन्ह भेंट की। इस दौरान उनके साथ राजमहल के सांसद विजय हांसदा, महगामा विधायक दीपिका पांडे सिंह भी पूजा करने बाबा मंदिर पहुंचे थे।
भाजपा 2024 चुनाव के लिए करा रही सर्वे। Jharkhand में 2024 में विधानसभा चुनाव होना है, इसके साथ ही लोकसभा चुनाव भी इसी वर्ष होने हैं। इसे लेकर भाजपा ने अभी से तैयारी शुरू कर दी है। धनबाद समेत पूरे राज्य में भाजपा की केंद्रीय सर्वे कमेटी निजी एजेंसी के तहत सर्वे करा रही है। यह एजेंसी पिछले छह महीने से ही पंचायत स्तर पर घूम घूम कर वर्तमान सांसद और विधायक के काम और लोगों के बीच उनकी लोकप्रियता का आकलन कर रही है। इसके अलावा हर एक क्षेत्र से संभावित उम्मीदवारों के बारे में भी जानकारी एकत्रित कर रही है। एजेंसी ने धनबाद में छः में से पाँच विधानसभा में सर्वे का काम भी पूरा कर लिया है। मुख्यमंत्री सुखाड़ योजना पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन जारी रहेगा। Jharkhand के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि सुखाड़ से प्रभावित अंतिम किसान को जब तक मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना का लाभ नहीं मिल जाता है, तब तक मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना पोर्टल पर किसानों का रजिस्ट्रेशन जारी रहेगा। भूमि दस्तावेजों के सत्यापन में तेजी लाने का निर्देश अधिकारियों को दिया गया है। अब तक राज्य में सत्रह लाख पचास हज़ार आठ सौ चौदह लाभुकों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। बता दें, Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन राज्य के किसानों के आर्थिक स्वावलंबन के लिए कटिबद्ध है। सरकार सुखाड़ से प्रभावित किसानों को राहत देने के लिए मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत के जरिए लगातार प्रभावित किसानों से आवेदन प्राप्त कर रही है। राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि जब तक राज्य के सुखाड़ से प्रभावित अंतिम कृषक को राहत योजना का लाभ नहीं मिल जाता, तब तक मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना पोर्टल पर किसानों का निबंधन जारी रहेगा। Jharkhand में बालू की कालाबाजारी जारी। Jharkhand के 24 जिलों में केवल 9 जिलों के बालू घाटों का ही डिस्ट्रिक्ट सर्वे रिपोर्ट बन सका है। 15 जिलों में अभी भी डीएसआर बनाने की प्रक्रिया ही चल रही है। जब तक डीएसआर तैयार नहीं हो जाता, तब तक बालू घाटों के माइंस डेवलपर ऑपरेटर के चयन के लिए टेंडर नहीं हो सकता। सूत्रों की माने तो अभी भी इस प्रक्रिया चार से पाँच माह का समय लग सकता है। इधर वैध रूप से बालू घाटों का टेंडर न होने की वजह से पूरे राज्य में अवैध कारोबार जोरों पर है। वजह है कि Jharkhand के 608 बालू घाटों में से केवल 21 बालू घाट ही चालू है, जहां से वैध रूप से बालू का उठाव हो सकता है। नक्शा की प्रक्रिया जांचने के लिए कोर्ट ने बनाई समिति। Jharkhand हाईकोर्ट ने Ranchi नगर निगम और Ranchi क्षेत्रीय विकास प्राधिकार में नक्शा पास करने के नाम पर अवैध वसूली को लेकर स्वतः संज्ञान से दर्ज याचिका पर सुनवाई की। खंडपीठ ने जानना चाहा है कि जब ऑनलाइन नक्शा पास करने का सॉफ्टवेयर लागू है और उसी के माध्यम से नक्शा स्वीकृति किया जाता है तो फिर विलंब क्यों और कैसे होता है? बार बार आपत्ति के नाम पर नक्शा को क्यों लंबित रखा जाता है? नक्शा पास करने में होने वाली अवैध वसूली को गंभीरता से लेते हुए खंडपीठ ने छह अधिवक्ताओं की समिति बनाई है। समिति 21 दिसंबर को नक्शा पास करने संबंधित आरआरडीए व Ranchi नगर निगम में लागू सॉफ्टवेयर का अवलोकन करेगी।
Jharkhand में अवैध खनन का होगा सर्वेक्षण, केंद्र सरकार। केंद्र सरकार ने Jharkhand में चल रहे अवैध खनन का सर्वेक्षण कराने का फैसला किया है। ईडी ने केंद्र सरकार को राज्य में जारी अवैध खनन के सिलसिले में सूचना दी थी। इसमें अवैध खनन को राज्य के पर्यावरण के लिए खतरनाक बताया गया। ईडी की सूचना के बाद हुई उच्च स्तरीय बैठक में उपरोक्त फैसला किया गया है। सर्वेक्षण का काम जल्द ही शुरू कराए जाने की संभावना है। बता दें, ईडी ने पिछले दिनों केंद्रीय वन एवं पर्यावरण विभाग की सचिव लीना नंदन को एक पत्र लिखा था। ईडी के इस पत्र में वर्णित तथ्यों की गंभीरता को देखते हुए अवैध खनन का सर्वेक्षण कराने का फैसला किया गया है। धनबाद में जमकर हो रही पशु तस्करी। Jharkhand के धनबाद में भी जमकर पशु तस्करी हो रही है। हर दिन बिहार व यूपी से दर्जनों ट्रकों में दुधारू पशुओं को ठूस ठूस कर Jharkhand के धनबाद जिला से सिक्स लेन होते हुए पश्चिम बंगाल भेजा जाता है। स्थानीय लोगों की माने तो ये बिना प्रशासन की मिली भगत से संभव नहीं है। इसका ताज़ा उदाहरण राजगंज थाना क्षेत्र में हुई घटना है, जहां मवेशी लदे ट्रक के खराब होने पर एक घंटे के अंदर में दूसरे वाहन में पशुओं को लाद कर ले जाया जाता है। कोलकाता कारोबारी अमित अग्रवाल को सुप्रीम कोर्ट से राहत। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार कोलकाता के कारोबारी अमित अग्रवाल को सुप्रीम कोर्ट से अंतरिम राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने उनको जमानत की सुविधा प्रदान कर दी। Jharkhand हाई कोर्ट से याचिका दाखिल होने के बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दायर की थी। पिछली सुनवाई के दौरान उनके अधिवक्ता की ओर से कहा गया था कि हाई कोर्ट के एक अधिवक्ता के द्वारा रिश्वत मांगे जाने की शिकायत उन्होंने पुलिस से की थी, लेकिन ईडी ने मामला दर्ज करते हुए उन्हें गिरफ्तार कर लिया, जो गलत है। बोकारो गोड्डा इंजीनियरिंग कॉलेज की जिम्मेदारी निजी क्षेत्र को देगी सरकार। बोकारो के चंदन कियारी तथा गोड्डा के पोडियाहाट में बन रहे नए इंजीनियरिंग कॉलेजों के संचालन की जिम्मेदारी निजी संस्थानों को दी जाएगी। राज्य सरकार ने यह निर्णय लेते हुए संस्थानों के चयन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। दोनों इंजीनियरिंग कॉलेज के संचालन की जिम्मेदारी उसी संस्थान को दी जाएगी जो नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क की रैंकिंग में 150 रैंक के नीचे स्थान रखता हो। राज्य सरकार द्वारा लिए गए निर्णय के अनुसार दोनों संस्थानों का संचालन पीपीपी मोड पर करने के बाद निर्धारित सीटों पर सरकारी शुल्क पर विद्यार्थियों का नामांकन होगा तथा शेष सीटें प्रबंधन कोटे की होगी, जिसके लिए संबंधित संस्थान शुल्क तय कर देगी। बिजली संकट के लिए केंद्र सरकार जिम्मेदार। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि आने वाले दिनों में राज्य सरकार ऐसी योजना लाने जा रही है जिससे हर गांव में दवाखाना होगा। मुख्यमंत्री ने उक्त बातें गोड्डा में खतियानी जोहार यात्रा को संबोधित करते हुए कही। गोड्डा के बाद मुख्यमंत्री देवघर पहुंचे। यहां उन्होंने सर्किट हाउस में उन्होंने आम जनता से मुलाकात की और उनकी परेशानियों को जाना।
गोड्डा की सभा में सीएम ने कहा है कि अब तक ब्लॉक और जिला मुख्यालय में दवाखाना होता है, लेकिन अब हर गांव में मेडिकल स्टोर खोला जाएगा। इसके लिए दसवीं पास युवाओं को मौका मिलेगा। उन्हें दवाखाना खोलने में मदद की जाएगी। उन्हें कौन सी दवा देनी है इसकी भी जानकारी दी जाएगी व लाइसेंस दिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा है कि हमने कम समय में विकास का कुतुब मीनार खड़ा कर दिया है। हमने जो विकास किया उससे विरोधी घबराए हुए हैं, लेकिन विकास की खिंची रेखा को पार करना असंभव है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.